मॉम डेड दिपिका और आलिया भट संग रनवीर सिंग ने देखी गली बॉय फिर हुई पार्टी देखे तस्वीरें गुरुवार को रनवीर सिंग और आलिया भट की फिल्म गली बॉय रिलीज हो गई इससे पहले बुदवार रात रनवीर और बाकी सब ने मिलकर खूब धमाल किया है सबसे पहले फिल्म की स्क्रीनिंग हुी और उसके बाद रनवीर दिपिका पदकोण आलिया भट आदी ने जमकर पार्टी भी की जैसा कि आप जानते हैं कि दीपिका पद कौन से शादी के बाद रनवीर सिंकी यह दूसरी फिल्म है सिंबा की काम्याबी से उत्साहित रनवीर गली बॉय के लिए इप्ध बेहत उत्साहित है बुधवार को फिल्म का एक स्क्रीनिंग भी रखा गया जिसमें रनवीर और दीपिका एक दूसरे का हाथ था में कुछ इस अंदाज में नजर आए आप देख सकते हैं दीपिका इस दोरान स्माइल करते हुए कितनी प्यारी लग रही है उन्होंने इस मौके पर अपना फेवरेट कलर ब्लैक पहना है जबकि रनवीर हमेशा की तरह अपने अलग से आउट हिट में नजर आ रहे है स्क्रीनिंग के दोरान रनवीर सिंग के माता पिता भी पहुँचे इस मौके पर रनवीर के डैड जगजीत सिंध भवनानी और मॉम अंजू भवनानी दोनों बेहत खुश और उचसाहित नजर आए दिपिका के पिता प्रकाश पद तोन भी गली बॉय की स्क्रीनिंग के लिए पहुँचे दिपिका की मौम भी फिल्म देखने पहुँची थी स्क्रीनिंग के बाद रनवीर और दिपिका गली बॉय के डायरेक्टर जोया अख्तर के यहां पहुँचे और वहां जमकर पार्टी की पार्टी के दोरान आलिया भट कुछ इस अंदाज में कैमरे में के दूई आलिया स्क्रीनिंग में भी मौजूद थी आमिर खान की पतनी किरन राव भी इस पार्टी में पहुँची फरहान अख्तर भी गली बॉय की इस पार्टी में शामिल हुए फरहान इस फिल्म के निर्माता भी है फरहान के अलावा रितेश सिद्वानी भी फिल्म के निर्माता के रूप में जुड़े है रितेश इस मौके पर कुछ इस अंदाज में दिखे कुल मिला कर यह दिन रणवीर सिंगह और दीपिका पदकोन के लिए बेहत खास है और इसलिए भी दोनों गली बॉय को सब परिवार इजॉय कर रहे है